अस्सलाम वालेकुम friend, welcome to my channel craft with Humaira Usman. आज मैं आपके लिए Sindhi और Blochi shawl लेकर आई हूँ, उनके कलर कम्बिनेशन और डिज़ाइन के आइडियाज़ आपको बताऊंगी। तो ये प्यारे प्यारे जो कलर्स हैं ये बलोची में इस्तेमाल होते हैं, यानी कि मल्टी कलर्स बलोची में ज़रूर इस्तेमाल होते हैं। मशीनी कढ़ाई भी बहुत होती है, लेकिन जो हाथ की कढ़ाई का काम है वो बहुत प्यारा लगता है अगर हाथ से ही किया जाए। लेकिन अक्सर लोग इन्हीं डिज़ाइंस को लेके मशीनों पे भी काम करवा रहे हैं। तो बलोची की कढ़ाई या सिंधी कढ़ाई जो है वो ज़्यादातर जो नीडल से अपने हाथ से की जाए तो वो ज़्यादा प्यारी लगती है। और बलोची कढ़ाई का ये है कि अगर बलोची की आपने शॉल बना ली है तो इसकी जो साइड्स हैं इसके ऊपर कुरेशी की छोटी छोटी सी किनारियाँ, यानी कि कुरेशी की जो बेल होती है वो बनती है, या फिर कुरेशिया के अलावा आप कुरेशिया की पीको भी करवा सकते हैं, वो मशीनी पीको होती है। मेरी इस वीडियो को एंड तक देखने के बाद इंशाल्लाह आपको कलर कम्बिनेशन और कढ़ाई का काफ़ी ज़्यादा आइडिया हो जाएगा। यानी कि अगर अगर आपके पास शॉल्स मौजूद हैं और आपको कलर कम्बिनेशन का मसला हो रहा है, तो अगर आप बलोची और सिंधी कढ़ाई बनाना चाहते हैं तो इसके ऊपर ज़्यादातर मल्टी कलर इस्तेमाल होंगे। कोई भी कलर हो, लेकिन धागों का जो कलर है वो ज़्यादातर मल्टी ही होगा। प्योर बलोची काम है। प्योर बलोची काम ज़्यादातर आजकल बलूचिस्तान के कुछ इलाकों में होता है। इसके अलावा सिंध में भी कुछ इलाके हैं जहाँ पे सिंधी वर्क यानी कि निडल वर्क हो रहा है। इसके अलावा ज़्यादातर जो है वो लोग जो है मशीनी इन्हीं डिज़ाइंस को देख के मशीनी वर्क करवा रहे हैं, यानी मशीन का काम हो रहा है उनके ऊपर। लेकिन जो निडल वर्क है वो ज़्यादातर जो है बलूचिस्तान और सिंध के कुछ इलाकों में बनता है। और आपको दिखा रही हूँ इन शॉल्स के ऊपर यानी बॉर्डर पे भी काम बना है और बीच में छट्टा भी डला हुआ है मोटिव वगैरह का। अगर आपको ज़्यादा कढ़ाई नहीं पसंद तो आप ये जो साइड हैं इसके जो बॉर्डर साइड बने हुए हैं दोनों चारों तरफ से, या बेशक ना कराएं, लेकिन बीच में जो छट्टा है उसका भी आप काम करवा के तो उस तरह भी शॉलें बहुत प्यारी लगती हैं। लेकिन अगर आप प्योर बलोची या प्योर सिंधी काम यानी चाहती हैं कि शॉल बने तो उसके लिए फिर आपको इनके बॉर्डर बनाना काफ़ी ज़रूरी होगा, क्योंकि जब तक ये शॉल्स के बॉर्डर नहीं बनते तब तक ये बलोची या सिंधी की प्योर शॉल्स नहीं कहलाती। मल्टी कलर के अलावा जैसे अभी ये ब्लैक है और ब्लैक के ऊपर एक ही कलर इस्तेमाल हुआ है, और ये जैसे अभी येलो है, येलो के ऊपर ब्लैक और ब्लैक के बाद जो है उसकी यानी बेस ब्लैक रख के और उसके ऊपर फिर येलो काम हुआ हुआ है। इस तरह भी बलोची या सिंधी शॉलें बनती हैं। तो वो ज़्यादातर आजकल फैशन में ज़्यादातर वही इन है। लेकिन अगर आप इस तरह मल्टी कलर रखेंगे तो ये यानी कि जो ट्रेडिशनल हमारा अपना बलूचिस्तान या सिंध का जो काम होता है वो लाजमन जो है मल्टी कलर में होगा। लेकिन अगर आप चाहती हैं कि हम लोगों ने आजकल जो न्यू फैशन है उसके हिसाब से चलें तो फिर बेशक आप एक कलर रख के और फिर बेस का कलर चेंज करके फिर उसके ऊपर दोबारा से वही कलर रखें तो वो इंशाल्लाह बहुत प्यारा और ख़ूबसूरत लगेगा काम।
बलोची या सिंधी काम को सीखने के लिए जो कढ़ाई के जो बेसिक स्टिच हैं उनके लिए मेरी मज़ीद भी वीडियो हैं, आप मेरे चैनल पे जाके वो वीडियोस देख सकते हैं। लेकिन फिर भी अगर आपको कोई मसला है किसी स्टिच में या कोई आपको इन्हीं शॉल के ऊपर जो काम हुआ हुआ है उनमें से अगर किसी स्टिच को सीखना है या उसका तरीका जानना है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ताकि मैं आपको उसी टाँके या जो उसी स्टिच के मुताबिक ही आपको वीडियो बना के दिखा दूँ। और अगर आप कढ़ाई करना जानते हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद इंशाल्लाह आपको डिज़ाइन और कलर कॉम्बिनेशन का काफ़ी आइडिया हो जाएगा। बलोची और सिंधी काम में ये है कि अगर आप सिर्फ कढ़ाई करा रहे हैं तो उसकी निस्बत जब आप मिरर का काम इसमें कराओगे यानी शीशे का इस्तेमाल करोगे तो वो जो है ना ज़्यादा बेहतर लगेगा। अब ये देखें बलोची है, सॉरी ये सिंधी है। सिंधी वर्क में बिल्कुल देखें इसमें कोई भी शीशा नहीं लगा हुआ, तो ये भी बहुत प्यारा लग रहा है। लेकिन आप इसी सिंधी में जैसे फ़िलहाल तो ये बलोची काम है, ये देखें बलोची में भी लगा हुआ है, ये शीशा लगा हुआ है, तो ये बहुत प्यारा लगता है। इसी तरह जैसे वो पिछली मैंने शॉल आपको दिखाई उसमें अगर आप शीशे का इस्तेमाल करें तब भी बहुत खूबसूरत लगेगा। ये देखें ये सिंधी भी कहलाया जाता है और बलोची भी, इसमें शीशा लगा हुआ है और ये प्योर है बलोची, यानी इसमें भी शीशा लगा। अगर आप शीशे का इस्तेमाल करें तो वो शॉल जो है ज़्यादा प्यारी लगती है। भारी तो हो जाती है, ओढ़ने में थोड़ा सा भारीपन आ जाता है, लेकिन वो प्यारी बहुत लगती है। लेकिन अब ये जो दो शॉल मज़ीद आपको दिखा रही हूँ इनमें शीशा नहीं लगा हुआ, ये विदाउट शीशे के हैं, तो ये अपनी जगह इनकी भी खूबसूरती है। लेकिन अगर इनके सेंटर में आप शीशे का इस्तेमाल कर लें, जो सेंटर वाला एरिया है, तो इसमें वो शीशे से और ज़्यादा इसमें निखार और ख़ूबसूरती आ जाएगी। अब ये देखिए ये बलोची है, इसकी भी जो ये गोल गोलाई वाली बूंदी है, इसमें अगर आप शीशे का इस्तेमाल करें तो ये बहुत प्यारा लगेगा।